नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel. दोस्तों JSSC PGT results के बारे में बात करने वाले हैं। मेरे भाई आपको भी पता है टोटल चार सब्जेक्ट का जो रिजल्ट है इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जारी हो चुका है। अब आपके जो बचे हुए रिजल्ट्स हैं, ठीक है, ये कब तक देखने को मिल सकते हैं तो इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं और साथ ही साथ आपको बताने वाले हैं कि इनका जो कट ऑफ है किस तरीके से देखने को मिल सकता है। मेरे भाई हाल ही में आपका जो बायो और जियोग्राफी का जो रिजल्ट्स आया है इसमें काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट्स ऐसे हैं दोस्तों जिन जिनका जो मार्क्स है वो अच्छा खासा बन रहा था, लेकिन इनका जो सिलेक्शन है मेरे भाई नहीं हुआ। ठीक है, बहुत से कैंडिडेट्स ऐसे मिल जाएंगे आपको कि जिनका अच्छा खासा मार्क्स बन रहा है लेकिन इनका जो सिलेक्शन है नहीं हुआ। और देखिए कोई आवाज़ नहीं उठाता इस चीज़ पर। एक, एक चीज़ हम देखते हैं कि यूट्यूब पर काफ़ी ज़्यादा वीडियो बनती है लेकिन इन सब चीज़ों को लेकर बहुत ही कम ही जो है लोग वीडियो बनाते हैं। तो ऐसे में जब हम कमेंट्स देखते हैं छात्रों का और समझते हैं चीज़ों को, तो ऐसे में लगता है हमको कि एक बार इस पर वीडियो बनाना चाहिए और वीडियो हम बनाते हैं। आप पिछला वीडियो हमारा देखे होंगे, हम इसी पर बनाए हैं, इसी टॉपिक पर। समस्या ये समस्या ये है दोस्तों कि इनके जो मार्क्स है वो अच्छे खासे बन रहे हैं लेकिन इनका जो सिलेक्शन ही नहीं नहीं हुआ है। ठीक है, हम बहुत से यूट्यूब चैनल्स पे देखे काफ़ी ज़्यादा वीडियो बना है जहाँ पर बताया जा रहा है कि जो बायो और जियोग्राफी का जो कट ऑफ गया है ये गया है आपका 122 से 123। ठीक है, 122 से 123 गया है आपका बायो में, ऐसा बताया जा रहा है। और अगर बात कर रहे हैं जियोग्राफी की, तो जियोग्राफी में भी आपका कुछ इसी के आसपास ही देखने को मिला है। जैसे मान लीजिए 123 हो गया, 125 तक आपका जो कट ऑफ है देखने को मिला है, ऐसा बताया जा रहा है। तो मेरे भाई अगर कट ऑफ यहाँ तक गया है, ठीक है, अगर मान लीजिए यूआर कैटेगरी में इतना कट ऑफ गया है तो कहीं ना कहीं जो बाकी कैंडिडेट्स हैं एससी और एसटी वाले, ठीक है, ख़ास तौर पे एससी और एसटी की बात करते हैं, एससी और एसटी कैटेगरी से जो बिलोंग करते हैं दोस्तों, उनका कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो जाना चाहिए था, क्योंकि इनके जो मार्क्स बन रहे हैं, हम आपको बता दें मेरे भाई मैक्सिमम कैंडिडेट्स ऐसे हैं, उन्होंने जब हमारे वीडियो पे कमेंट किया तो उनके हमने मार्क्स देखा, मैक्सिमम कैंडिडेट्स ऐसे हैं एससी और एसटी वाले जिनका बन रहा है 108, 110। ठीक है, तो यूआर कैटेगरी में 123, 124 पर अगर सिलेक्शन हो रहा है तो कहीं ना कहीं 108 से 110 वालों का हो जाना चाहिए, जहां तक हमने एनालिसिस किया है। ठीक है, और कट ऑफ भी हमने कुछ इसी रेंज में बताया था, लेकिन इनका जो सिलेक्शन है दोस्तों नहीं हुआ। अब समझ में ये नहीं आ रहा है कि कितने रा स्कोर वालों को लिया गया है, नॉर्मलाइजेशन किस तरीके से हुआ है। अगर मान लीजिए नॉर्मलाइजेशन की अगर बात होती है कि सर नॉर्मलाइजेशन हुआ है, इस वजह से कम नंबर वालों का जो सिलेक्शन है वो हो चुका है, ज़्यादा वालों का इसलिए नहीं हुआ क्योंकि उनका जो पेपर है इजी शिफ्ट में करवाया गया होगा, इस वजह से नहीं हुआ। तो मेरे भाई ऐसे में हम आपसे कहना चाहेंगे कि मान लेते हैं कि जो जिनके ज़्यादा मार्क्स बन रहे थे, जैसे मान लीजिए 125 या फिर 126 वाले थे, काफ़ी कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनका इतना मार्क्स बन रहा था लेकिन इनका जो सिलेक्शन है नहीं हुआ है, ठीक है। मान लेते हैं कि इनका जो पेपर है वो जो है हार्ड शिफ्ट में करवाया गया है, जिसके कारण आफ्टर नॉर्मलाइजेशन इनके जो मार्क्स है कम बढ़े होंगे। लेकिन दोस्तों एक बात बताइए, अगर मान लीजिए इनके जो मार्क्स है एक या दो मार्क्स बढ़ा होगा मान लीजिए, ठीक है, लेकिन फिर भी यार एक तरीके से देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये कट ऑफ से ज़्यादा ही तो आ रहे हैं। अगर 123 पर सिलेक्शन हो रहा है, 123 पर और 124 पर सिलेक्शन हुआ है, तो कहीं ना कहीं इनका भी सिलेक्शन हो जाना चाहिए था। अब ऐसा नहीं है कि 123 अगर 124 इनका बन रहा है और इनका जो पेपर है इजी शिफ्ट में करवाया गया है, आफ्टर नॉर्मलाइजेशन इनके जो मार्क्स है एक सौ, एक सौ बत्तीस या फिर 135 पहुंच गए होंगे, ठीक है। इतना ज़्यादा कट ऑफ नहीं जा सकता दोस्तों हमारे हिसाब से। आपकी क्या राय है आप कमेंट्स करके ज़रूर बताइए, ठीक है। तो ऐसे में छात्र जो है बहुत ही ज़्यादा परेशान है इस, इन सब चीज़ों को लेकर। तो देखिए मेरे भाई, एक चीज़ हम आपसे कहते हैं कि ये जो आपने पेपर दिया है ये आपका फर्स्ट हो सकता है, ठीक है, ये आपका फर्स्ट हो सकता है, लेकिन ये आपका लास्ट नहीं हो सकता। तो ऐसे में हौसले को बुलंद रखिए मेरे भाई, ठीक है। बहुत से एग्ज़ाम है, बहुत सी वैकेंसी आएगी, उसमें तैयारी कीजिए, उसमें आपका हो जाएगा। अगर आपको लगता है कि सर इसमें नहीं हो पाया अब क्या ही होगा मेरा, तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। हम समझ सकते हैं कि मेरे भाई आपने कितनी तैयारियां की होगी, ठीक है, आपने कितनी तैयारियां की होगी, कितने मेहनत करके आपने परीक्षा दिया होगा, और जाहिर सी बात है आपका जो सिलेक्शन है नहीं हुआ तो कहीं ना कहीं ये चीज़ आपके मन में बार बार उठ रहा होगा कि सर हम हमने इतने तैयारियां की, इतनी लगन से की, लेकिन हमारा जो सिलेक्शन है नहीं हुआ। तो इस चीज़ को हम समझ सकते हैं। तो मेरे भाई जो चीज़ हमने कहा इस पर आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि आपका फर्स्ट हो सकता है लेकिन लास्ट नहीं हो सकता, ठीक है। ऑप्शंस बहुत है आपके पास, ऑप्शंस जो है दोस्तों बहुत हैं, इसमें नहीं हुआ तो किसी और में होगा, किसी और में नहीं हुआ तो किसी और में होगा, समझ रहे हैं ना। एक चीज़ नहीं है दोस्तों, तो ऐसे में बिल्कुल रिलैक्स रहिए। अब नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, आगे की प्रिपरेशन में आप लग जाइए। दोस्तों कि और भी सब्जेक्ट के रिजल्ट्स की, कि सर और भी सब्जेक्ट का जो रिजल्ट्स है ये कब तक देखने को मिल सकता है। पहले आइए समझ लेते हैं कि और भी जो आपके सब्जेक्ट हैं, ठीक है, और भी जो आपके सब्जेक्ट हैं, जैसे आपका हिस्ट्री हो गया, मैथ हो गया, ठीक है, इस तरीके से और भी जो सब्जेक्ट हैं, कॉमर्स हो गया, तो इन सब का जो कट ऑफ है दोस्तों कितना देखने को मिल सकता है, तो आइए इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं मेरे भाई। इसके बाद आपको बताते हैं कि आपका जो रिजल्ट है ये कब तक देखने को मिल सकता है।
तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इकोनॉमिक्स का जो कट ऑफ है दोस्तों ये किस तरीके से देखने को मिल सकता है, कौन से कैटेगरी में कितना कट ऑफ जा सकता है, इसके बारे में आपको यहाँ पे जानकारियाँ दी गई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आप यूआर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, 120 से 122 से अगर स्कोर बन, बन रहा है आपका, ठीक है, तो आपका हो जाएगा। बी सी वन की बात करें 115 से 117 तक स्कोर है तो आपका हो जाएगा। एस सी कैटेगरी की बात करें तो 100 से 105 तक है तो हो जाएगा। एस टी की बात करें छियानवे से अट्ठानवे अगर है आपका तो हो जाएगा, ठीक है। ई डब्ल्यू एस का कट ऑफ देख सकते हैं, 117 से 118 तक आपका बन रहा है तो आपका हो जाएगा। अब देखिए बहुत से कैंडिडेट्स हमसे पूछते हैं कि सर ये जो आप कट ऑफ बता रहे हैं ये आपके मार्क्स है कि क्वेश्चन है, ठीक है, प्रश्न है कि मार्क्स है आपके। तो मेरे भाई ये प्रश्नों की संख्या है, अगर इतने प्रश्न आपके बन रहे हैं, ठीक है, इस रेंज में इतने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं तो आपका हो जाएगा। और अगर, अगर इससे जो है आपका मान लीजिए एक दो प्रश्न अगर कम भी है, जैसे 120 हमने यहाँ पे बताया, अगर आपका 118 या फिर 119 भी बन रहा है तो भी आप पूरा उम्मीद रखिए, क्योंकि अगर आपका पेपर हार्ड शिफ्ट में करवाया गया होगा तो आफ्टर नॉर्मलाइजेशन आपके जो मार्क्स है बढ़ जाएंगे। और यही नॉर्मलाइजेशन का खेला हुआ है जियोग्राफी और बायो में, ठीक है। कॉमर्स का कट ऑफ देख सकते हैं कि कॉमर्स का जो कट ऑफ किस तरीके से रह सकता है। यूआर कैटेगरी में 122 से 125 तक देखने को मिल सकता है। 115 से 118 बीसी टू में, बीसी वन की बात करें 112 से 115, एससी कैटेगरी में 100 से 105, एसटी की बात करें तो बानवे से पंचानवे, ईडब्ल्यूएस की बात करें 117 से 120। इंग्लिश का कट ऑफ देख सकते हैं कि इंग्लिश का जो कट ऑफ किस तरीके से रह सकता है, 125 से 130 यूआर में रह सकता है, 110 से 112 बीसी वन में, छियानवे से 100 एससी में, पचासी से 90 एसटी में, 118 से 120 ईडब्ल्यूएस में। और संस्कृत का कट ऑफ देख सकते हैं मेरे भाई, संस्कृत का जो कट ऑफ है दोस्तों ये थोड़ा सा हाई गया है जहाँ तक हमने एनालिसिस किया है। तो आप देख लीजिए कि किस तरीके से जो कट ऑफ है देखने को मिल सकता है आपको संस्कृत सब्जेक्ट में, ठीक है। मैथ का कट ऑफ देख सकते हैं, बहुत से कैंडिडेट्स हमसे बोल रहे थे कि सर मैथ का कट ऑफ बताइए, तो मेरे भाई मैथ का कट ऑफ आप यहाँ पे देख सकते हैं, छियानवे से सौ यूआर में रह सकता है, नब्बे से तिरानवे बी सी टू में, अट्ठासी से नब्बे बी सी वन में, पचहत्तर से अठहत्तर एस सी में, सत्तर से बहत्तर एस टी में, अट्ठासी से नब्बे जो है आपका ई डब्ल्यू एस में रह सकता है। हिंदी सब्जेक्ट का कट ऑफ देख सकते हैं आप यहाँ पे कौन से कैटेगरी में कितना रह सकता है, 120 से 125 रह सकता है यूआर में, बीसी टू में आपका कोई भी सीट नहीं था। बीसी वन की अगर बात करें 115 से 120, पंचानवे से 105 रह सकता है एससी कैटेगरी में। एसटी की बात करें तो 90 से पंचानवे, ईडब्ल्यूएस की बात करें 116 से 120 तक आपका जो कट ऑफ है देखने को मिल सकता है, ठीक है। मेरे भाई ये कट ऑफ हमने आपको ऑलरेडी बता रखा है पिछले वीडियो में, तो ऐसे में हमारे हिसाब से आपका जो कट ऑफ है कुछ इसी प्रकार से देखने को मिल सकता है। अगर बात करें दोस्तों हम इसके रिजल्ट को लेकर कि सर पीजीटी का जो रिजल्ट्स है ये कब तक देखने को मिल सकता है, तो मेरे भाई आपका जो रिजल्ट्स है जब डीवी की, डीवी का जो प्रोसेस है ये सारा कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद ही आपको इसका जो रिजल्ट्स है बचे हुए सब्जेक्ट का देखने को मिलेगा। ठीक है, आपने जैसा कि पिछला भी देख रखा होगा कि जितने भी सब्जेक्ट का रिजल्ट्स आया है उनका जो डीवी है समाप्त हुआ है उसके बाद ही आपका जो रिजल्ट्स है जारी किया गया। और हर बार आपको दो दो सब्जेक्ट का जो रिजल्ट्स है ये देखने को मिल रहा है। वो इसलिए दोस्तों क्योंकि आयोग नहीं चाहता कि एक ही बार में सारे रिजल्ट्स जारी हो जाएं और उनको डीवी कराने में कोई प्रॉब्लम हो। ठीक है, तो ऐसे में दो दो सब्जेक्ट का जो रिजल्ट्स है आपको देखने को मिल रहा है, तो थोड़ा सा वेट कीजिए। जैसे ही इसका जो डीवी का प्रोसेस है कंप्लीट होता है उसके बाद आपको किन्हीं भी दो सब्जेक्ट का जो रिजल्ट्स है आपको इसके आधिकारिक वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा। I hope यहाँ से सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर कुछ डाउट्स है तो आप कमेंट्स कर सकते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया मेरे भाई तो लाइक कर दें, और चैनल पर अगर पहली बार विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। आगे जैसा भी अपडेट होगा इन्फॉर्म करते रहेंगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।